गया और नारेण के चरणों को पकड़ कर कहा नाथ आप क्यों आयों ये ते बताओ भगवान ने कहा आपको मालूम नहीं में लच्छमी को लेने आया हूं और लच्छमी को तो मैं अपनी हाँ रखना चाहता हूं नाथ मैं इसको छोड़ नहीं सकता में लच्मी की को छोड़ नहीं सकता मैं इनको लेकर जाओं किसान रोने लगा तब भगवान नरेंड ने धन तेरस की पूजन का महत्व संजाया तब भगवान ने धन तेरस की पूजन का महत्व संजाया सुनो किसान म्रत्यूर लोक में रहने वाला मानव अगर धनवंतरी की पूजन करता है धन तेरस के दिन कार्थिक महिने में पढ़ने वाली सुन्दर त्रयोद शीति थी को जो धनवंतरी की पूजन करेगा उसके घर से लच्मी कभी बाहर नहीं जाए नरेंड जेसी वोले तो किसान तुरण्त प्रसंद हो गया प्रवु आप मुझे उपाए आप मुझे वो पूजा का प्रयोग आप मुझे मुह महत्व उस द्धन वंतरी पूजन का उस धन-तेरस की पूज़न का बता दीजिए जिस से मेरा कल्यान हो जाए जिससे मेरा उध् विष्णु बोले किसान सुनों यह धनमंतरी मेरा ही एक अंश उता है जैसे मेरे हाथ में शंक चक्र गड़ा पर्मसब धारण करा हुआ हूं उसी तरह धनमंतरी का सुरूप का यदी आप दर्शन करेंगे आप धनमंतरी के चित्र का अगर्द रशन करेंगे तो एक हात में उनके विचक्र है एक हात में उनके शंक है एक हात में उनके आउश दिये है एक हात में अम्रत का कलश है और भगवान स्वयम नरायन का अंश प्रगठ हुआ है भोल धनमंतरी भगवान की धनवंतरी भगवान की कहते हैं धनवंतरी भगवान का प्रागट जब हुआ था तो भगवान शंकर ने धनवंतरी देव को देखकर कहा वा रे प्रभु वा क्या सुन्दर शुरूब धारण करकर आयो प्रभु जब मेरे लिए विश्य लेकर आय थे तब आनंद दूसरा था पर आज अम्रत लेकर आयो उसका अनन्द दूसरा है भगवान विश्णु कहते हैं सुनो किसान मैं आपको धनवंतरी पूजन का विधान बताते हैं भगवान कहते हैं किसान सुन्दर कृष्ण पक्षकी त्रियोदशी को कार्थिक के महिने में धन्वंतरी देव का पूजन धन्तेदिस का पूजन माना जाते हैं सुनो किसान एक सुन्दर भूमी पर देशी गाय का गोवर से लीपन करकर अगर गाय का गोवर न मिले सुन्दर जल से लीपन करकर वहां एक सुन्दर चोक को पूर कर आप सभी को ग्यात होगा कि चोक पूर्णे में रांगोली का प्रयोग नहीं होता आप लोगों को मालूम होगा चोक पूर्णे में आठा और हल्दी का प्रयोग होता है प्रेड का प्रोग होता है आटे और हल्दी का प्रेउग क्यों होता है क्योंकि आटा सम्रद्धी को बढ़ाता है लच्मी बेभाव को बढ़ाने वाली रि होती है इसलिए जब चोग पूरा जाता है बोमी पर जोक पूरते when ऄह का प्रेयोग करते है थोड़ा छावल का दाना यह गयों का दाना रख किया जाता है तो कि अबड़ एक सुन्दर-चो की एक चवरंग एक पाटथा रख कि भगवान विश्णु बता रहे हैं किसान को धन्तेरस के पूजन का बिढ़ना और जो भगवान विश्णु ने बताया है वहीं पूजन का बढ़ना आपसलोक्स बढ़न कर रहे हैं आज धन्तेरस से आज धन्तेरस का प्रयोक कर पूजन करें और शिव महापुरान के इस भा आप धारण करें और जो विधान भगवान विश्णु बता रहे हैं उसके हिसाब से उसके अनुसार आप लच्मी का पूजन धन्तेदस का पूजन करें चौकी लगाएं चवरंग लगाएं पाटा लगाएं उस पाटे पर एक सुंदर लालबस्त्र धारण करा दें लालबस्त गिला करकर स्वस्तिक का निर्मान करकर स्वस्तिक का निर्मान करकर घर में अगर चांदी का सिक्खा हो अगर चांदी का सिक्खा नहीं हो चांदी का क्वाइं नहीं हो तो अपने घर का एक का सिक्खा दो का सिक्खा पांच का सिक्खा दस का सिक्खा जो भी आपके घर में हो पुक्वाइन लेने महारत उसको थाली के अंदर रख दें स्वस्तिक के ऊपर फिर उसका इस्मर्ण करें आटे के साथ दिये बनाएं एक थाली में एक प्लेट में रख लें घी के दिये बनाएं और उसमें सुंदर बाती को लगा ध्यान दीजिएगा इसमें जो बाती लगेगी वो लंबी बाती लगेगी लच्मी जी की पूजन में जितनी भी बाती लगे वो लंबी लगे महारत गी के दिये लगा दें साथ सातों दिये को प्रजुलित कर लें प्रगट कर लें एक दिया तेल का लगा लें तेल का जो दिया लगाया है जहां प सीधा हार की और आप तेल का दिया लग दे और जो यॉलिक्त पो आपने प्रज्ळीत करें हम सुन्दर थाली जो आपने पूझनके तैयार करी है उसमें कूंकू रोली हल्दी अभीर गुलाल चंदन मौली लाल धागा मौली अमर बिल के तुकड़े कमल गट्टे हल्दी की गांट कि सुन्दर भाव में उसको रखे जलकापात सुन्दर आनंद से जो क्वाइन चांदी का और देशी क्वाइन आपने जो रखा है उसका जल से पूजन करें लच्मी पूजन का समय अलग अलग होता है पर धन्तेरस की पूजन का जो समय है वो प्रदोष काल से प्रारम हो जाता है कब से प्रारम हो जाता है प्रदोष क्योंकि शिव के द्वारा निर्मी थे लच्मी पूजन का महाराच क्वाइन का पूजन करने के बाद दोनों को उठा लें दोनों कोई जो चांदी का सिक्का है और जो देशी कोई ने उसको ठाकर उस पर जो कलेवा है मौली है नाडा है लच्छा है उसको लपेट ना प्रारम करें और उसको लपेटें पहले चांदी का सिक्का लपेट देशी सिक्का जो आपने महाराज हल्दी रौली मौली चंदन आदिक लगाकर सुन्दर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लच्मी के ऊपर जो दो सिक्के रखे हैं उनका पूजन करें साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गणे मैं करें भगवान शुद्धि के दाता श्री गणेश जी महăराज हर आप हमारे यहां पर सदा माता लच्मी को लेकर कुबेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान नारायणको लेकर बिराजमान रहें चावल छोड़ते जाये और बाबासि जिंटी करते जाये है माता लच्मी से निवी दन करते जाएं छावल पूर्ण छोड़े में ऊजन पूरी तरह से हो जाए तब महराज साथ सुन्दार आनंद से अमर बेल के तुकड़े अमर बेल व्रक्ष पर एक पीले कलर की बेल चलती है पीली उसमें पत्ते नहीं होते हैं वह किसी भी विरक्ष पर डली रहती है वह अमर बेल खेलाती है कि अमर बेल कि लच्मी पूजान में सम्रद्धी के लिए मकान के महुरत के समय पर ग्रह प्रवेश के समय पर बहुत कार्यात यह अमर बेल को पानी की जरूरत भी नहीं पड़ती आप रूप किसी विरक्ष पर डाल दी जाए वह अपने आप फलती चली जाती है उसी तरह हमार भेल बिना पानी पड़े भी किसी विरक्ष पर डाल दी जाए पनपती जाती यह बढ़ती ही चली जाती है से अमारे घर में बेभव लच्मी बढ़ती जा है अ मर बेल के साथ तुकडे कमल गट्टे साथ हल्दी की गठान साथ हल्दी के समर्पित कर दो कि कि दोनों हाथों में हल दीपिसी लिई च और माता लचमे के ऊपर उसे चड़ाना पर अरम कर दीजिए साथ बार इसी वह थे बॉह हंनी ए वह शिक्कों पर चड़ा दे अपनी मनो कामें ना करकर अपने घर में माता ही बिडाजमान रहे हाथ में उसा county बॉन्य घर करिए तब इसके पश्चात सुन्दर जो भी घर में मिष्ठान हो मीठा हो नहीं हो शक्कर हो गुड़ हो मिष्री हो जो भी आपके पास में हो खड़ी सक्कर हो वो भगवान को माता लच्मी को भोग रख दीजिए अगर कुछ मीठा बना हो तो मीठा रख दीजिए महाराज संपोर्न पूजन करकर आपके घर में जो देवालाई में भगवान बेठे उनका भी पूजन करियम करने के पश्चात आप माता लच्वी से निविदन करिये है माँ आप हमारे शदा विराजमान हो महराज यह जो पूजन है भगवान विश्णु जो बता रहे हैं किसान को यह पांच दिन की पूजन है पूरी पूरी आज कौन से दिन का पूजन बता रहें पहले दिन का अज धनते रस्य रूप चव्दस अमावस्या एकम और दूज ये पांच दिन तक दीपावली का पर्व मनाया जाता है थीप महस्या मनाया जाता है पूजन करने के बाद जो साथ दिये आपने प्लेट ने रखे हैं ठाली में रखें फूजन के लिए गीके उन सातो दियों से मातालचमी की आरती उतारी उतार दियों से माता लच्मी का पूजन करिए माता लच्मी से विंती करिए को हुआ हम आपके पुत्र है मां आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो अ बहुत कश्ट है बहुत दुखी है पर भगवान शिव पर विश्वास करकर कुबेर भंडारी पर कुबरेश्वर महादेव पर विश्वास करकर भगवान नरैन के सुन्दर प्रसंगुप पर विश्वास करकर मा भगवान शंकर का अनुमोधन करकर है मा आप हमारे घर में वि द्वार को आप ब्हूल गई हो मां, है वेवहु लचमिे धन लचमि, है संतान लचमी, है मां लचमि, है द्धाने लचमि, आप हमारे घर में विराज मां, साथ दीप जो परजुलित करें हैं उससे माता की आरती उतारिए फिर माता को जोली पसार कर प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो जब जोली पसार कर प्रणाम करें जोली को अपनी और गिरा लें और माता को नमन करकर जो साथ दिये आपने लगाए हैं उन साथ दिये को अलग-अलग इस्थान पर ले जाकर जैसे घर के हॉल में एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्छमी रखते हो उस इस्थान पर एक घर के द्वार के पास में एक तुल्सी के क्यारे के पास में ऐसे अलग-अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया है एक भगवान का जहां पूजन हुआ है लच्छमी की जहां अराद ना करी एक दीप वहां पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में फिर कहेंगे तेल का दिया माता लच्छमी के उल्टे और घी का दिया माता लच्छमी के सीधे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा जहां तेल का दिया रखाएगा और जहां आपका उल्टा हाथ होगा जहां पर घी का दिया माता जी का सीधा हो गया आपका उल के साथ विराजमान वैं तो ऑगवान नरैन के साथ मेंने हमारे सदा विराजमान हो यह आनन्द रखना यह बहव रखना घर में भगवान विष्नु कहते हैं किसान सेütün और अपने अगर धन जमंतर की पूजन करिए धनतरस की पूजन करिए कोई वस्तू कोई सामगरी अगर आप लेकर आए हो पात्र लेकर आए हो प birlब आप नहीं लेकर आए हो उसका भी पूजन उसी दिन कर लेना चाहें अगर पुसका ही पुजित बड़ा भाव रखकर भगवान विश्णों ने किसान को बताया बड़ा बड़ा किसान सुनकर बड़ा परसंद हुआ मित्रो अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें कमेंट करें और अगर चैनल पर पहली वार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन दवा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद सुरी सिवाय नमस्तु ब्यम जै मालचमी